नमस्कार, मैं हूं Anchal Singh और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। सुशांत सिंह राजपूत मामले में जो झूठी खबरें Aaj Tak और बाकी चैनलों ने चलाई थी, उसको लेकर अब कोर्ट ने भी फटकार लगाई है और इसी के साथ सीबीआई ने भी कोर्ट में ये कहा कि गलत खबरें दिखाई गई और सीबीआई के हवाले से सीबीआई पर यह आरोप लगाया गया कि सीबीआई ने ये खबरें लीक की हैं। जब अभी ये पूरी जांच चल रही है उसके पहले ही आत्महत्या साबित करने की कोशिश, बहुत सारे ऐसे चैनल हैं Aaj Tak और बहुत सारे ऐसे चैनल जिन्होंने ये कहा था कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या की है, हत्या नहीं है और सीबीआई इसी एंगल से जांच कर रही है, उसको लेकर भी कोर्ट ने फटकार लगाई। और जो पूरा प्रकरण रहा है सुशांत सिंह राजपूत मामले में, जो गलत खबर दे रहे थे, गलत खबर दिखाने पर अब फटकार लगी है News ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी की तरफ से भी और Aaj Tak पर एक लाख का जुर्माना लगा है और इसी के साथ बाकी जो और चैनल हैं उन पर भी फटकार लगी है और उनसे भी ये कहा है कि जो वीडियोस और जो फोटोज हैं वो हटाई जाएं और इसी के साथ माफी भी मांगा जाए। तो 27 अक्टूबर को रात 8 बजे Aaj Tak से ये कहा गया है कि आपको माफी मांगना होगा। और अब ये जो पूरा मामला है अगर हम देखें तो सिर्फ Aaj Tak की ही बात नहीं, Aaj Tak ने झूठ बोला और उसके बाद उसे खामियाजा भी भुगतना पड़ा, क्योंकि नंबर वन होने का दावा जो कर रहा था वो अब किस तरीके से रिपब्लिक भारत से बहुत ही पीछे आ गया। रिपब्लिक भारत नंबर वन पर इसीलिए बना हुआ है क्योंकि उसने सच्ची खबरें दिखाई हैं। अब इसी के चलते जो सुशांत सिंह राजपूत मामले में जिस तरीके से Aaj Tak ने झूठी खबरें, अफवाहें फैलाई और उसके बाद सबसे तेज, सबसे सच, जहां पर सच है वहां Aaj Tak है, तमाम ऐसी चीज़ें, प्रोमो, कुछ भी Aaj Tak ने किया वो काम नहीं आया और जनता लगातार अभी भी बहिष्कार कर रही है। लेकिन NBSA ने जो अब Aaj Tak के लिए कहा है कि ऑन एयर आपको माफ़ी मांगनी होगी 27 अक्टूबर को रात 8 बजे और इसी के साथ 1 लाख का फाइन भी लगाया है Aaj Tak पर। और इसके साथ ही जो फेक ट्वीट किए जा रहे थे उसको लेकर भी फटकार लगी है, उस पर भी फाइन है। आपने देखा था कि rajdeep sardesai और राहुल कंवल और बाकी बहुत सारे इनके जो पत्रकार थे वो झूठी खबरें फैला रहे थे, झूठे ट्वीट कर रहे थे। अब उन सबको ये समझ में आ गया होगा कि अब पहले जैसा नहीं है कि झूठ बोलकर निकल जाएंगे। और अब जब ये खबरें बाहर आ रही हैं और जब ये जुर्माना लग रहा है, जब माफ़ी मांगने के लिए कहा जा रहा है, रिपब्लिक भारत पर झूठी जो उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उस पर ब्रेकिंग News चलाने वाले, प्राइम टाइम चलाने वाले, अब जनता ये सवाल पूछ रही है कि क्या ये News अब वो दिखाएंगे? नीचे बॉटम में ही वो दिखा दें, लेकिन आखिर उनको दिखाना चाहिए क्योंकि क्योंकि रिपब्लिक के खिलाफ जब साजिश रची जा रही थी और जब साजिश रची गई तो इन लोगों ने सबसे आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा उस साजिश में शामिल भी थे। लेकिन अब जब इनके इनकी जो खबरें हैं, इनके कारनामे बाहर आ रहे हैं और सच्ची जब खबरें हैं, झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। अब बार्क ने भी इन पर जुर्माना लगाया था, उन्होंने उस बात को छुपा लिया। अब जब ये NBSA ने अब ये जुर्माना लगाया है, इसको भी छुपा लिया है, अब इस बारे में वो बात नहीं करेंगे। और इसी के साथ बाकी जो चैनल है, चाहे वो zee News हो या India टीवी News हो या news 24 हो, इन लोगों से भी माफ़ी मांगने के लिए कहा गया है और इन लोगों से ये कहा गया है कि ऑन एयर माफ़ी मांगे और जो उन्होंने कंटेंट डाले थे वो हटाया जाए। और India टीवी को भी 27 अक्टूबर को सुशांत सिंह राजपूत के बारे में गलत खबर दिखाने के लिए माफ़ी मांगने के लिए कहा गया है। News 24 को भी कहा गया है कि वो उनतीस अक्टूबर को सुशांत सिंह राजपूत मामले में जो कवरेज की थी उसको लेकर वो माफ़ी मांगे और बाकी जो हैं उन लोगों से भी, बाकी जो चैनल हैं उन लोगों से भी ये कहा गया है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में जो गलत खबरें थी, जो अफवाहें थी, वो सारे वीडियो और जितनी भी कवरेज है, जो कुछ भी आपने दिखाया है वो आपको हटाना होगा। लेकिन अब ये जनता सवाल पूछ रही है, समीर सोनी नाम के एक यूजर ने लिखा है कि NBSA ने सिर्फ एक लाख का ही फाइन जुर्माना क्यों Aaj Tak पर लगाया? Aaj Tak ने तो ये झूठ बोलकर कितने करोड़ों कमाए होंगे, उन पर एक लाख नहीं बल्कि और जुर्माना लगाना चाहिए था। इसी के साथ विजय गुप्ता नाम के एक यूजर ने लिखा है कि इन सब में रिपब्लिक भारत का कहीं नाम नहीं है, लोग एवं ही अर्नब को बदनाम कर रहे हैं। Aaj Tak Zee News, India TV, news 24 की तो इज्जत नीलाम हो गई है, लेकिन ये लोग दूसरों की बर्बादी का जश्न तो मनाते हैं, लेकिन खुद पर हुए कोर्ट के इस फैसले को News के बॉटम में भी नहीं दिखाएंगे। इसी के साथ शिवम सिंह वत्स ने एक ट्वीट किया, उन्होंने लिखा है कि बस एक लाख किसी के चरित्र को पूरे देश में बदनाम करने के लिए कम से कम दस लाख का जुर्माना लगाया होता तो दिमाग सही रहता, आगे से सारे समाचार चैनलों को। अब अगर हम देखें तो पिछले कुछ दिनों पर अगर हम नज़र डालें तो ये बाकी जो चैनल थे इन लोगों ने बहुत सारी ऐसी अफवाहें चलाई सुशांत सिंह राजपूत के मौत को लेकर। किस तरीके से कहा गया, Aaj Tak के ही जो बड़े-बड़े पत्रकार अपने आप को निष्पक्ष कहते हैं, लेकिन उनके तरह उनके उनके द्वारा किस तरीके से प्रोपेगेंडा चलाया गया। उन्होंने कहा कि उन्होंने आत्महत्या की थी, सीबीआई को कोई सबूत नहीं मिला है। अंजना ओम कश्यप ने भी प्रोग्राम चलाया कि भ्रम कब तक और आप क्यों नहीं मानते कि उन्होंने आत्महत्या की है। पूरा चैनल इनका जुटा हुआ था। राहुल कमल बार बार ट्वीट कर रहे थे रिया चक्रवर्ती को बचाने के लिए, जस्टिस फॉर रिया कर रहे थे। रिया चक्रवर्ती को जब बेल मिलती है तो ये इस तरीके से दिखाते हैं कि अब उनको पूरी तरीके से वो बरी हो गई हैं और उनको बेगुनाह साबित कर दिया गया है, जबकि सशर्त उनको जमानत मिली थी, लेकिन वो सारी चीज़ें इन्होंने नहीं दिखाई, बल्कि गलत चीज़ें दिखाई, गलत अफवाहें फैलाई सुशांत सिंह राजपूत को लेकर, उनके परिवार को लेकर, उनके बहनों को लेकर गलत खबरें दिखाई गई। Mumbai पुलिस ने जिस तरीके से धोखे से उनके परिवार से जो साइन करवाया था, उन्होंने कहा था कि उन्होंने माना है कि उन्होंने आत्महत्या की है, सुशांत सिंह राजपूत को बताया, उनके परिवार ने माना है, उनके पिता ने माना है और उनको इस मामले में कोई जाँच नहीं चाहिए और वो किसी पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहे हैं, वो संतुष्ट हैं Mumbai पुलिस के जाँच से और जो कुछ भी उन्होंने किया है उससे। लेकिन बाद में जब विकास सिंह, जो सुशांत सिंह राजपूत के पिता के वकील हैं, उन्होंने जब ये पोल पट्टी खोल दी Mumbai पुलिस की, तब News चैनलों ने ये नहीं दिखाया कि हमने गलत खबरें दिखाई थी उनके परिवार को लेकर और मामला ये है। तब वो उस पर चुप्पी साधे हुए थे, जबकि रिपब्लिक भारत बाकी सारे चैनल सिर्फ झूठ और अफवाह फैलाते रहे, लेकिन उन्होंने कोई भी इसमें सच्चाई नहीं दिखाई, ना ही बाद में उन्होंने माफी मांगी कि हाँ हमने झूठ दिखाया था। अब उनको माफी मांगनी होगी और अब उनको जुर्माना भी भरना होगा। इससे पहले आपने देखा था कि Aaj tak को लेकर जो India टुडे ग्रुप है उसको लेकर टीआरपी मामला सामने आया और उसमें भी Mumbai पुलिस ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। आप समझ सकते हैं कि इतने बड़े-बड़े चैनल जो झूठ बोल रहे थे, कोर्ट में भी साबित हो गया। सीबीआई ने भी वहां पर जाकर कहा कि इन लोगों ने गलत खबरें चलाई। सीबीआई के हवाले से जिस तरीके से इन्होंने खबरें दिखाई उस पर कोर्ट ने भी फटकार लगाई और कोर्ट ने News चैनलों पर कहा कि गलत जानकारी आपने दिया है और ऐसा आप आगे से ना करें। और ये भी कहा है कि इस मामले में News चैनल को हद में रहकर कवर भी करनी चाहिए, क्योंकि इन्होंने एक तरह से पूरे रिया चक्रवर्ती के पक्ष में माहौल बनाने के लिए यहाँ से Mumbai जाते हैं, rajdeep sardesai रिया चक्रवर्ती का इंटरव्यू करते हैं और कहते हैं कि हम दोनों पक्ष को दिखा रहे हैं। तब दोनों पक्ष को अगर आपको दिखाना होता तो बहुत सारे ऐसे मामले हुए हैं हाथरस जिसमें आपने सिर्फ और सिर्फ झूठ दिखाया, सच्चाई कहीं थी ही नहीं। अगर आपको दोनों पक्ष दिखाना था तो इससे पहले जब जामिया और जेएनयू का कांड था वहां पर भी आपको दोनों पक्ष दिखाना था, दोनों पक्षों की सच्चाई दिखानी थी, लेकिन आपने सिर्फ प्रोपेगेंडा फैलाया, आपने सच्चाई नहीं दिखाई। राहुल कंवल और rajdeep sardesai इस मामले में सबसे आगे रहे हैं और इसका खामियाजा India टुडे ग्रुप को भुगतना भी पड़ा है, अभी भी वो भुगत ही रहे हैं। लेकिन इन्होंने झूठ बोलने के बाद माफी आज तक नहीं मांगी, लेकिन अब इनको माफी मांगना होगा। 27 अक्टूबर को Aaj tak माफी मांगेगा। बाकी जो चैनल हैं 27, 29 को उनको भी माफी मांगना होगा और बाकी जो इन्होंने गलत जो आर्टिकल लिखे थे, जो वीडियोस डाली थी, जो भ्रामक जानकारी इन्होंने दी थी, वो सब इनको अब हटानी पड़ेगी। तो अब ये पूरा जो मामला है सुशांत सिंह राजपूत का, वो सीबीआई अभी जांच कर रही है, अभी कुछ सामने नहीं आया है, लेकिन इन्होंने आत्महत्या साबित कर दिया था। और ऐसे चैनलों को शर्म आनी चाहिए कि प्रोपेगेंडे के तहत, एक साजिश के तहत ये इस तरीके से किसी भी केस में झूठ बोलते हैं। और जो मीडिया ट्रायल की बात की जाती है, ये मीडिया ट्रायल सुशांत सिंह राजपूत मामले में इन लोगों ने कहा कि मीडिया ट्रायल क्यों हो रहा है, रिया चक्रवर्ती पर आरोप क्यों लगाए जा रहे हैं और रिया चक्रवर्ती की चीज़ें क्यों मीडिया में दिखाई जा रही है, तो आपने क्यों सुशांत सिंह राजपूत के मामले में झूठ बोला, उनके परिवार को लेकर झूठ बोला? अब इसको आपको जवाब देना होगा, जनता को जवाब देना होगा और इसीलिए जनता ऐसे चैनलों का बहिष्कार कर रही है। इनको ये बात समझ में आ गई होगी कि अब झूठ बोलकर ये और दिन तक नहीं रह सकते। देश का नंबर वन News चैनल होने का दावा करते हैं और झूठ परोसते हैं। कोई भी मामला आप उठाकर देख लें, इससे पहले रिया चक्रवर्ती हों या फिर सूरज पंचोली हों या सलमान खान हों या फिर ताहिर हुसैन हों या अफजल गुरु हों, इन लोगों ने दोषियों को बचाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया है। आखिर क्यों? क्योंकि इनका कोई निजी स्वार्थ रहा होगा या फिर कोई समझौते हुए होंगे या कुछ ना कुछ ऐसा रहा है जो ये दोषियों को बचाने के लिए सबसे आगे आते हैं। ताहिर हुसैन की अगर बात करें तो उन्होंने बाद में खुद ही कबूल किया, जो सबूत थे उनके घर से मिले थे, उसके बाद भी सब कुछ सबूत हर चीज होने के बाद भी ये ताहिर हुसैन का इंटरव्यू करते हैं और दिखाते हैं कि वो बेगुनाह है, उन्हें तो फंसाया जा रहा है, उन्हें तो फंसाया जा रहा है। कपिल मिश्रा पर इन्होंने आरोप लगाए जिनके खिलाफ कोई सबूत ही नहीं थे, उन्होंने कुछ ऐसा किया ही नहीं था, हटाने की बात कही थी, जबकि ताहिर हुसैन ने पूरे Delhi को जलाया था। तो ये Aaj Tak का चरित्र रहा है, ये News चैनलों का चरित्र रहा है, जहां से इनका फायदा हुआ है उसी ओर ये चले जाते हैं। इनको कोई विचारधारा से मतलब नहीं है इनको, और ये बात जनता अब समझ चुकी है। बड़े बड़े पत्रकार जो देश के हित में बातें करते थे, बड़ी बड़ी कवरेज चलाते थे, जो नौ बजे बैठकर प्राइम टाइम करते थे, आज उन लोगों की भी साख मिट्टी में मिल गई है। उनको भी ये समझ में आ गया है कि अब जो अपने निजी स्वार्थ के लिए इस तरीके से डिप्लोमेटिक बातें कर रहे थे, अब ऐसा देश में नहीं चलेगा। तो इस पूरे मामले में आप भी अपनी राय दे सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।